Hello and welcome back to NK digital point. So guys, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं नईम खान, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel NK digital point. Guys, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। अगर आप कहीं बाहर घूमने का प्लान बना रहे हैं और आपके पास पैसे नहीं है, या फिर आप ट्रेवल करना चाहते हैं कहीं पे, आपके पास पैसे नहीं है, अर्जेंट आपको बुकिंग करनी है, यानी आपको फ्लाइट बुक करनी है, ट्रेन बुक करनी है, या फिर आपको जो है आ, होटल बुक करना है, पैसे आपके पास नहीं है, टेंशन में भाई क्या करें। तो गाइज टेंशन फ्री हो जाओ, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कैसे आप MakeMyTrip के अंदर ले सकते हैं pay later लिमिट पूरे साठ हजार रुपए तक की। जी हाँ गाइज, आपने बिल्कुल सही सुना, MakeMyTrip आपको देता है साठ हजार रुपए तक की pay later लिमिट, जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं जीरो परसेंट इंटरेस्ट पे। कैसे और कहां पर अप्लाई करेंगे ये बताऊंगा आपको मैं आज इस वीडियो के अंदर। सबसे अच्छी बात गाइज आपको बताऊं, अगर आप MakeMyTrip के अंदर pay later लिमिट लेते हैं, उसके अंदर आपको एक भी डॉक्यूमेंट नहीं देना है, ना आधार कार्ड देना, ना पैन कार्ड देना, ना बैंक अकाउंट की डिटेल देनी है। अगर आपको लिमिट मिलती है, उस लिमिट को यूज करना MakeMyTrip का, MakeMyTrip पर बुकिंग करने के लिए जीरो परसेंट इंटरेस्ट पे। कैसे आप MakeMyTrip के अंदर pay later लिमिट ले सकते हैं बताऊंगा आपको इस वीडियो के अंदर। वीडियो में बना वीडियो अच्छी लगे लाइक करना गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल बोले, और हाँ बेल आइकन दबा देना ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। उसके बाद आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल काम, प्ले स्टोर में आना है आपको, ठीक है। आ, मैं आता हूँ ऐप स्टोर के अंदर, और ऐप स्टोर के अंदर आने के बाद भाई आपको यहाँ पर सर्च करनी है MakeMyTrip एप्लीकेशन, ठीक है। MakeMyTrip एप्लीकेशन आपको यहाँ पर सर्च करनी है। वैसे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। ये है MakeMyTrip एप्लीकेशन, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। अगर आप कहीं बाहर घूमने जाने का प्लान बना रहे हैं या फिर बाहर से कहीं अपने घर आना चाहते हैं, ट्रैवल बुकिंग करना चाहते हैं, तो ये बेस्ट एप्लीकेशन होती है ट्रैवलिंग बुकिंग करने के लिए, ठीक है। तो देखिए फ्लाइट, होटल, बस बुक आप यहाँ पर कर सकते हैं आसानी से, ठीक है। Enjoy the super app for travel. जी हाँ, यहाँ पर आपको कैशबैक वगैरह बहुत मिलते हैं। और इन्होंने जो है अब से कुछ दिन पहले अपनी जो है एक सर्विस लॉन्च की थी जिसमें आप pay later लिमिट ले सकते हैं। यानी अगर आप MakeMyTrip पर बुकिंग करेंगे तो आपके पास पैसे अगर नहीं है तो आप इनके pay later लिमिट को यूज कर सकते हैं। तो कैसे आप pay later लिमिट को एक्टिवेट कर सकते हैं, आगे बढ़ने से पहले आप अपने पास केवल मोबाइल नंबर रख लो अपना, क्योंकि मोबाइल नंबर से रजिस्ट्रेशन करने के बाद ही आपको लिमिट मिलने वाली है। इसके अलावा कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं देना। तो एप्लीकेशन ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद सबसे पहले MakeMyTrip एप्लीकेशन के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है। और जैसे आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे, इंटरफेस आपको यहाँ पर कुछ ऐसा दिखाई देगा जैसा अभी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ठीक है, देख सकते हैं स्क्रीन पर। अभी देखिए आप यहाँ पर flight, hotel, holiday package, train, bus booking सब आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर देखिए कैशबैक मिलते हैं आपको, आपको पता होगा जब आप ट्रेवल बुकिंग करते हैं तो आपको कैशबैक भी यहाँ पर मिलते हैं, ठीक है। इसके अलावा एयरपोर्ट कैब, ठीक है, बहुत सारी सर्विस आपको यहाँ पर मिल जाती है, ठीक है। रेफर करके भी आप अर्न कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं मैं मुझे इसके बारे में पता भी नहीं। तो यहाँ पर अगर हम रेफर करेंगे इस एप्लीकेशन को, तो अभी तक मैंने यहाँ पर सत्तावन सौ बीस रुपए शायद कमाए होंगे, मुझे पता नहीं है, मैंने किसी को रेफर किया होगा। और मैं इस्तेमाल भी नहीं करता भाई, इसके अंदर मुझे ये माई कैश वगैरह मिले हुए भी हैं, ठीक है। तो चलिए कोई बात नहीं, आप pay later लिमिट को कैसे ले सकते हैं, ठीक है। अब देखिए अगर आपको यहाँ पर pay later लिमिट मिलेगी, जरूरी नहीं कि आप उसको यहाँ पर इस्तेमाल करें। मैं आपको यहाँ पर एक और तरीका बताऊंगा जहां पर आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। MakeMyTrip को अगर आप यूज नहीं करना चाहते और आपको यहाँ पर pay later लिमिट मिलती है, उसको आप कहीं और भी यूज कर सकते हैं। कैसे बताऊंगा आपको इस वीडियो के अंदर। आपको क्या करना है, MakeMyTrip के अंदर pay later लिमिट को लेने के लिए सबसे नीचे देख सकते हैं ट्रिप मनी नाम से एक टैब है, यहाँ पर क्लिक करना है। जब आप ट्रिप मनी पर क्लिक करेंगे आपके सामने पेज कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं गाइस स्क्रीन पर, यहाँ पर अभी इनके पास ऑलरेडी 12 लाख हैप्पी कस्टमर है, ठीक है, जो ट्रेवलिंग बुकिंग कर चुके हैं यहाँ पर, और दस हजार करोड़ भाई फॉरेक्स चार्ज सेव कर चुके हैं यहाँ से भाई, बाहर घूमने गए होंगे जो। तो यहाँ पर देखिए मल्टी करेंसी कार्ड आप बना सकते हैं, फॉरेक्स करेंसी नोट आप यहाँ पर ले सकते हैं, ट्रैवल इंश्योरेंस आप ले सकते हैं, और बीच में आपको यहाँ पर एक और सर्विस मिलती है जो है pay later की, ठीक है। ट्रिप मनी नाम से यहाँ पर एक सर्विस लॉन्च की है MakeMyTrip ने, ठीक है, जिसके अंदर आपको लिमिट मिलती है। आपको क्या करना है, pay later पे क्लिक करना है। जब आप pay later पे क्लिक करेंगे तो गाइस अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर यहाँ पर लिख रखा है Buy Now Pay Later, ठीक है। दस डिजिट का मोबाइल नंबर डालिए, अपनी एलिजिबिलिटी यहाँ पर चेक कीजिए। मोबाइल नंबर डालने से पहले आपको एक थोड़ी सी डिटेल देता हूं जो आपके लिए जानना जरूरी है। देखिए MakeMyTrip ने जो अपनी सर्विस लॉन्च की है ट्रिप मनी नाम से, इसने टाई अप किया है भाई कुछ फाइनेंस कंपनी और बैंकों के साथ में, जिसमें नीचे देख सकते हैं ये है लेजी पे। जी हाँ, लेजी पे के साथ में टाई अप किया है, और दूसरा है जेस्ट मनी, उसके बाद फेडरल बैंक भी है, सिंपल pay later app है। सिंपल pay later app के अंदर कैसे लिमिट ले सकते हैं, इसके ऊपर मैंने कल वीडियो बनाई थी, देख सकते हैं, ठीक है। यहीं से आकर आप सिंपल के लिए भी pay later लिमिट ले सकते हैं बिना डॉक्यूमेंट्स के। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक है, ओला मनी है, कोटक बैंक है, ठीक है, एचडीएफसी बैंक की फ्लेक्सी पे सर्विस है, यानी गाइस लेजी पे है। जितनी भी pay later सर्विस देती है फाइनेंस कंपनी या फिर बैंक, वो सभी का टाइप यहाँ पर है। अब आपको pay later अगर मिलती है लिमिट, वो इनमें से कोई भी बैंक, कोई भी फाइनेंस कंपनी आपको pay later लिमिट दे सकती है। सबसे अच्छी बात यह है कि जब आपको यहाँ पर pay later लिमिट मिलेगी, डॉक्यूमेंट्स आपको कुछ भी नहीं देना, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पर जीरो स्टार्टिंग इंटरेस्ट रेट आपका यहाँ पर होने वाला है। इनमें से कुछ बैंक, कुछ फाइनेंस कंपनी तो जीरो परसेंट इंटरेस्ट पे देती है और कुछ में थोड़ा बहुत इंटरेस्ट लगता है। यहाँ पर पंद्रह दिन कम से कम और ज्यादा से ज्यादा अट्ठारह महीने तक का टाइम आपको मिल सकता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपको यहाँ पर एचडीएफसी फ्लेक्सी पे के अंदर लिमिट मिली है एक लाख रुपए की, आपने हॉलीडे पैकेज करा लिया कोई नब्बे हजार रुपए का, अब आप उसको पंद्रह दिन में तो वापस नहीं कर सकते, तो उसको आप इजी ईएमआई में कन्वर्ट कर लेना, उसमें आपका इंटरेस्ट लगेगा। मान लीजिए आपने कोई पांच सौ रुपए की टिकट बुक की है, तो लिमिट मिली है आपको सिंपल से, सिंपल आपको पंद्रह दिन का टाइम देती है, पंद्रह दिन में आपको पैसे वापस करने होंगे, जीरो परसेंट इंटरेस्ट आपका रहने वाला है। इस तरीके से पंद्रह से अट्ठारह महीने का टाइम मिलता है। No paper work on board in two minute. देखिए नो पेपर वर्क, कोई पेपर वर्क आपको नहीं करना है, documents, Aadhaar card, PAN card कुछ नहीं देना भाई, ओनली मोबाइल नंबर डालिए। अब देखिए मोबाइल नंबर का क्या फंडा है। अब अगर आपने यहाँ पर बिल्कुल नया मोबाइल नंबर डाला, यानी कल आपने मोबाइल नंबर लिया और आज यहाँ पर उसको ऐड किया, तो आपको लिमिट नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी? देखिए मोबाइल नंबर से कैसे आपको लिमिट मिलती है। देखिए मोबाइल नंबर से आपको थोड़ा सा ये भी जानना आपके लिए जरूरी है, बता देता हूं आपको। मोबाइल नंबर से लिमिट आपको इसलिए मिलती है गाइस, आपने कभी ना कभी कोई ना कोई लोन अप्लाई किया होगा, कोई क्रेडिट कार्ड अप्लाई किया होगा, pay later लिमिट के लिए अप्लाई किया होगा, या फिर आपने अपना क्रेडिट स्कोर चेक किया होगा।
आपने अगर मोबाइल नंबर से अपना क्रेडिट स्कोर चेक कर रखा है ऑलरेडी, तो जाहिर सी बात है कि क्रेडिट स्कोर जब आप चेक करेंगे आपकी कंप्लीट डिटेल वहां पर देंगे, आपका एड्रेस वहां पर होगा, नाम होगा, mobile number, PAN card number, सब कुछ वहां पर होगा। तो क्या करेंगे यहाँ पर, जैसे आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, आपको मोबाइल नंबर डालते ही ऑटोमेटिकली इनके पास सारी डिटेल आ जाएगी, ठीक है। तो उसके हिसाब से आपकी क्रेडिट स्कोर के हिसाब से आपको यहाँ पर ऑटोमेटिकली pay later लिमिट मिल जाएगी। कैसे मिलेगी चलिए बताता हूं आपको, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या करना है, कैसे बुक करना होता है, मैं लास्ट में आपको बता दूंगा। पहले डालना है आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना, ठीक है। देखिए मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर वो डालना है। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। देखिए मेरे पास ना एक नया मोबाइल नंबर है, ठीक है। पहले आपको यहाँ पर मैं वो दिखाता हूँ। ये डाल दिया मैंने अपना नया मोबाइल नंबर यहाँ पर सात, मैंने यहाँ पर अपने एक नया मोबाइल नंबर डाला, चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ नए नंबर से और पुराने नंबर से क्या फर्क होता है। ओटी मेरे पास आ गई, मैं वेरीफाई करता हूँ। अब देखिए मैंने वेरीफाई कर दिया। अब देखिए मुझे यहाँ पर क्या बोल दिया, मोबाइल नंबर नॉट एलिजिबल। देखिए यहाँ पर for any pay later partner, अभी कोई भी pay later पार्टनर मुझे यहाँ पर लिमिट नहीं दे रहा है। क्यों नहीं दे रहा है भाई साहब? ये नया नंबर है, इससे मैंने आज तक कुछ भी चेक नहीं किया, कोई भी लोन नहीं लिया है। तो क्या करूंगा, अब मैं अपना जो मेरा पुराना मोबाइल नंबर है जिससे मैं सारे लोन या फिर क्रेडिट कार्ड या फिर जो है क्रेडिट स्कोर मैंने चेक कर रखा है, अब मैं आपको उस मोबाइल नंबर से डायरेक्टली बताता हूँ। मैंने यहाँ पर अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाला जो ऑलरेडी लिंक है मेरे क्रेडिट स्कोर के साथ में। अब देखिए यहाँ पर जैसे मैंने अपना वो मोबाइल नंबर डाला जो पुराना है, congratulations you are eligible for trip money pay later, मुझे बोल दिया आप ट्रिप मनी pay later के लिए एलिजिबल है, लेकिन कितने की लिमिट मिली हमें नहीं पता। उसके लिए क्या करना होगा, बुक योर टिकट नाउ पे क्लिक करना है, यानी आप आ जाइए होम पेज पर, ठीक है। अब अब ये पता करने के लिए कि आपको लिमिट मिली या नहीं मिली, आपको होम पेज पर आना है और सबसे ऊपर आपको यहाँ पर माई कैश का एक टैब दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे हम माई कैश पर क्लिक करेंगे, अब देखिए स्क्रीन पर यहाँ पर मुझे पंद्रह हजार रुपए की ऑलरेडी लिमिट मिल चुकी है। ये क्या बोल रही है कि भाई देखिए मैक्सिमम pay later लिमिट है आपकी पंद्रह हजार रुपए की, और ये लिमिट दी है मुझे आ, सिंपल pay later ने। ट्रिप मनी की ये सर्विस है, ट्रिप मनी का टाई अप है सिंपल का, सिंपल के साथ में सिंपल ने लिमिट दी है मुझे पंद्रह हजार रुपए की, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे लिमिट कितने की मिली है, पंद्रह हजार रुपए की, मैक्सिमम साठ हजार तक की लिमिट आपको मिल सकती है। बुक योर ट्रेवल नाउ पे आपको क्लिक करना है। अब देखिए अगर आपको यहाँ पर लिमिट मिल गई और आप अब आप बुकिंग करना चाहते हैं, बुकिंग करना बहुत ही सिंपल है, आप जो भी बुक करना चाहते हैं वहां पर बुक पे जाइएगा, सर्च कीजिएगा, ठीक है। और लास्ट में आने के बाद आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ कैसे कैसे बुक करना है। एक एग्जाम्पल है, मुझे बुक तो नहीं करना है कुछ, मैं ट्रिप मनी में आता हूँ और स्क्रॉल डाउन करता हूँ। यहाँ पर उन्होंने एक एग्जाम्पल बता रखा है भाई, ये रो, ये रहा, ये रहा, ये रहा, सबसे नीचे। बुक करने के लिए आपको सिंपल सा काम करना है भाई। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर book now pay later पे क्लिक करना है। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पर देखिए जो भी आपने जो भी आपने बुक करना है, जब आप पेमेंट में जाएंगे, पेमेंट में जाने के बाद आपको book now pay later को चूज करना है, जैसे आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। उसके बाद एक ओटीपी डालनी है।
ओटीपी डालते ही आपकी बुकिंग हो जाएगी, सिंपल सा काम है, ठीक है। तो इस तरीके से गाइस आप MakeMyTrip के अंदर pay later लिमिट ले सकते हैं। नया मोबाइल नंबर बिल्कुल मत डालना, जिस नंबर से आपने क्रेडिट स्कोर चेक कर रखा है या फिर कोई लोन अप्लाई कर रखा है या फिर क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर रखा है, वही नंबर आपको यहाँ पर डालना है, तुरंत आपको लिमिट मिल जाएगी, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है आपको, ठीक है। ये वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। और मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा MakeMyTrip के अंदर कैसे आप pay later लिमिट ले सकते हैं। कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं देना, कोई आधार कार्ड नहीं, कोई पैन कार्ड नहीं, सिर्फ मोबाइल नंबर, वो भी एक्टिव। चलिए आज मिलते हैं कल एक न्यू साथ में, इतना ही। अगर आपके मन में कुछ क्वेश्चन है, शाम को साढ़े सात बजे लाइव आऊंगा, उसमें आकर मुझसे आप कोई भी सवाल कर सकते हैं, मैं उसका जवाब दूंगा।